हे गाइस, मैं संदीप केसरवानी लेकर आया हूं आप सभी लोगों के पास एक बहुत ही जबरदस्त ग्रामर का रूल। ये ग्रामर का रूल एक्चुअली आपके दो पर्टिकुलर वर्ड पर आधारित है, all & some पर। ये क्या है आइए समझते हैं। यहां पर है कि all & some के साथ यदि काउंटेबल नाउन आता है, दो शब्द आपके पास है all & some, जो सेंटेंस में एडजेक्टिव बन के यूज किए जाते हैं, अगर आप इनके साथ काउंटेबल नाउन लगाते हैं तो वो काउंटेबल नाउन हमेशा प्लूरल होगा और इनके साथ की वर्ब भी हमेशा प्लूरल होगी। साथियों, काउंटेबल नाउन प्लूरल होगा और वर्ब हमेशा प्लूरल होगी, दोनों प्लूरल होंगे अगर नाउन काउंटेबल है तो। पहला पॉइंट। और दूसरा पॉइंट क्या है, अगर नाउन अनकाउंटेबल है तो दोनों सिंगुलर होंगे, वर्ब और नाउन दोनों ही सिंगुलर होंगे। यानी all & some के साथ लगने वाले नाउन पे डिपेंड करता है कि आपकी वर्ब सिंगुलर होगी या प्लूरल होगी, आपका नाउन सिंगुलर होगा या प्लूरल होगा। साथियों एग्जाम्पल से समझेंगे। जैसे सबसे पहला वर्ड लिखा हुआ है ऑल द टाइगर्स, तो आपने ऑल के साथ कैसा नाउन यूज किया, काउंटेबल नाउन आया ना, तो ये प्लूरल आपने कर दिया टाइगर्स। काउंटेबल आएगा तो प्लूरल होगा, तो ऑल द टाइगर्स हो गया, टाइगर्स प्लूरल तो आपकी वर्ब भी प्लूरल हो जाएगी साथियों। दूसरा example, some animals are faithful. Some के बाद आपने क्या यूज किया, एनिमल्स। एनिमल काउंटेबल नाउन है इसलिए इसको प्लूरल लिखा गया है, सम एनिमल्स बोला गया। अब एनिमल्स प्लूरल हो गया तो वह भी प्लूरल हो जाएगी साथियों। तीसरा एग्जाम्पल है all the money. Money, money एक अनकाउंटेबल नाउन होता है। आप कहोगे सर मनी अनकाउंटेबल, हम तो काउंट करके गड्डी बनाते हैं भाई साहब, ये अनकाउंटेबल कैसे हुआ? अनकाउंटेबल है मनी नाउन, जो काउंटेबल है वो रुपीज होता है, डॉलर होता है, जो देश की करेंसी का नाम है वो आपका काउंटेबल है। लेकिन जब इस वर्ड को आप यूज करोगे तो मनी शब्द एक अनकाउंटेबल नाउन होता है, इसलिए हम इसको मनी को हमेशा मनी लिखेंगे, चाहे किसी के साथ भी लिख दे। ऑल दी मनी हुआ, ये सिंगुलर है तो आपकी वर्ब भी सिंगुलर रहेगी दोस्तों। और चौथा एग्जाम्पल है some milk is needed. Milk, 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 milk count तो नहीं हो सकता ना, जो आप दुकान से लेकर आते हो वो पाउच काउंट होता है दोस्तों। मिल्क वर्ड एक अनकाउंटेबल है, दुनिया के सारे लिक्विड अनकाउंटेबल ही होते हैं दोस्तों, सारी लिक्विड मटेरियल और मेटल्स ये हमेशा अनकाउंटेबल में आते हैं, मटेरियल नाउन होते हैं ये। तो मेरे प्यारे साथियों ये भी आप अनकाउंटेबल यूज किए सम के साथ, इसलिए ये नाउन सिंगुलर रहा और इसके साथ की वो भी सिंगुलर रही। उम्मीद करता हूं आपको डिफरेंस समझ में आ गया कि आखिर all & some का यूज क्या है। अब मेरा एक सवाल है आप सभी से, थ्री इडियट मूवी में एक डायलॉग है, all is well, all is well, all is well. मुझे बताइएगा कि यहां पर ऑल इज वेल बोला गया, ऑल के साथ इज लगाया गया, क्यों? नाउन क्या बनेगा इसका उस मूवी के डायलॉग में? उम्मीद करता हूं आपको ये चीज समझ में आए। मैं कमेंट बॉक्स जरूर चेक करूंगा इस सवाल के लिए, जवाब के लिए। Thank you very much.